Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर सामाजिक विज्ञान इस हफ्ते की आखिरी वर्कशीट है अठारह तारीख की, अभी हम वो देख रहे हैं। अठारह सौ पंद्रह के उपरांत यूरोप में रूढ़िवाद। अठारह सौ पंद्रह में नेपोलियन की हार के उपरांत यूरोप के सुकारों का झुकाव पुनः रूढ़िवाद की तरफ बढ़ा। अपनी राजनीतिक विचारधारा के अनुरूप रूढ़िवादियों ने स्थापित संस्थाओं, रीति रिवाजों, परंपराओं को मान्यता दी एवं तीव्र परिवर्तन के स्थान पर क्रमिक विकास पर जोर दिया। इसी परिप्रेक्ष्य में एक शिखर सम्मेलन वियना में आयोजित हुआ, जिसका अध्यक्षता चांसलर ड्यूक मेटरनिख ने की, जिसमें वियना की संबंधी संधि आई, बुर्बो राजवंश की पुनर्स्थापना, यूरोप में एक नई रूढ़िवादी व्यवस्था, फ्रांस में उन इलाकों से आधिपत्य खो दिया जो उसने नेपोलियन के समय जीते थे, फ्रांस की सीमा विस्तार पर रोक के हेतु नए राज्यों की स्थापना। दो आदमी इसमें मेन रोल में थे, ड्यूक मेटरनिख और ज्यूसेपी मैत्सनी। इनका जन्म 15 मई सत्रह सौ तिहत्तर को हुआ। वे ऑस्ट्रेलिया के चांसलर थे। अठारह सौ चौदह से अठारह सौ अड़तालीस तक के काल में इन्होंने यूरोप की राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यूरोप के राजनीतिक हालातों पर टिप्पणी करते हुए उन्होंने कहा था कि यदि फ्रांस छींकता है तो पूरा यूरोप को जुकाम हो जाता है। वियना संधि में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। इन्होंने नेपोलियन युद्ध के उपरांत यूरोप की पुनर्रचना और पुराने राजतंत्र की पुनर्स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जोसेफ मैत्सनी, इनका जन्म अठारह सौ सात में जिनेवा में हुआ। कुछ समय बाद वो कार्बोनरी में गुप्त संगठन के सदस्य बने। चौबीस साल की अवस्था में लिगोरिया में क्रांति करने के लिए उन्हें अठारह सौ इकतीस में देश निकाला दिया गया। तत्पश्चात उन्होंने दो और भूमिगत संगठनों की स्थापना की। पहला था मार्साई में यंग इटली और दूसरा वर्न में यंग यूरोप। मैत्सनी द्वारा राजतंत्र का जोरदार विरोध एवं उसके प्रजातांत्रिक सपनों ने रूढ़िवादियों के मन में भय पैदा किया। मेटरनिख ने उसे हमारी सामाजिक व्यवस्थाओं का सबसे खतरनाक दुश्मन बताया। तो वियना संबंधी की प्रमुख विशेषताएं, तो भाई उसमें तो ये उत्तर हो जाएगा। मेटरनिख की भूमिका का वर्णन करें, तो भाई मेटरनिख की भूमिका ये हो गई। सेकंड का आंसर, मैत्सनी का दुश्मन क्यों माना? मेटरनिख ने जो को हमारी संस्था का समाधान दुश्मन माना क्योंकि मैत्सनी द्वारा राजतंत्र का जोरदार विरोध एवं उसके प्रजातांत्रिक सपनों ने रूढ़िवादियों के मन में भय पैदा कर दिया था। उसके बाद हुआ, वह किस सामाजिक व्यवस्था की बात कर रहे थे? वह राजतंत्र की बात कर रहे थे। वह राजतंत्र की बात कर रहे थे। नेपोलियन युग के उपरांत यूरोप में क्या परिवर्तन हुए? अब इसमें आप ये लिख सकते हैं।
So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us. Do like and share our videos.